b.ed special education course बंद कर दिया है rci ने। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। लेकिन दोस्तों सही बात यह है कि b.ed special education course बंद नहीं किया जा रहा। rci द्वारा न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अनुसार इस कोर्स में बदलाव किए जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का special gurug यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं rci का बिल्कुल लेटेस्ट नोटिस, जिसमें b.ed special education को डिसकंटिन्यू करने की बात कही गई है। आपकी स्क्रीन पर नोटिस नजर आ रहा है दोस्तों, 4 जनवरी 2024 का नोटिस है। इसको बहुत ही ध्यान से पढ़ लेते हैं और आपको समझाते हैं कि इस नोटिस के तहत b.ed special education course का यहाँ पर क्या भविष्य रहने वाला है। यहाँ पर लिखा है कि एनसीटीई, जो कि जनरल एजुकेशन का यहाँ पर नोडल बॉडी है, national council for teacher education, जो कि general diet, general B.Ed, general MEd, इन सभी के कोर्सेज को डिजाइन करती है और उनको कंडक्ट कराती है। एनसीटीई ने यहाँ पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अनुसार अपना जो 2 साल का b.ed प्रोग्राम है, जो जनरल b.Ed है, उसको यहाँ पर डिसकंटिन्यू करने का फैसला लिया था और जो b.Ed, जो कॉलेज b.Ed कराते हैं उनको नई अप्रूवल देने के लिए 2023-24 से यहाँ पर डिसकंटिन्यू कर दिया है। यानी जिन कॉलेजेस में पहले से b.Ed चल रही है 2 साल की, उनको नया अप्रूवल नहीं मिलेगा। इसके अलावा कोई नया कॉलेज जो अप्रूवल लेना चाहता है उनको भी 23-24 से 2 साल की b.Ed चलाने के लिए अप्रूवल नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इसका मतलब यह है कि b.Ed कोर्स बंद नहीं हो रहा है, लेकिन उस कोर्स में कुछ बदलाव किए जा रहे हैं। तो दोस्तों इसी फैसले को देखते हुए rci भी यहाँ पर अपने प्रोग्राम्स में कुछ चेंजेस कर रहा है। यहाँ पर लिखा है, this council has decided not to grant new approval to any institution for running 2 year b.ed special education programme from the academic session 2024-25। तो बात यहाँ ये लिखी है दोस्तों, जितने भी कॉलेज होते हैं उनको कोई भी कोर्स चलाने के लिए मान्यता लेनी पड़ती है। Special education कोर्स चलाने के लिए मान्यता rci प्रदान करती है। तो यहाँ पर लिखा है कि जितने भी कॉलेजेस हैं उनको 2024-25 से 2 साल के b.ed special education चलाने के लिए अप्रूवल यहाँ पर नहीं दिया जाएगा, ना ही अप्रूवल मंगाया जाएगा। यहाँ पर लिखा है कि अगली लाइन इंपॉर्टेंट है पढ़नी, जिसको मैंने ब्लू कलर से हाईलाइट किया है। Process of developing a new training programme on the pattern of NCTE। जैसा कि एनसीटीई ने यहाँ पर 4 साल का इंटीग्रेटेड b.Ed बनाया है, उसी पैटर्न पर यहाँ पर rci भी b.ed special education course को कुछ इस तरीके से डिजाइन करेंगी, करेंगे, जो कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के नियम के अनुसार होगा। तो यहाँ पर अगली लाइन लिखी है, ऐसे कॉलेज या इंस्टीट्यूशन या फिर university who desire to run integrated b.ed special education of 4 year duration. दोस्तों यहाँ पर rci जो है 4 साल की b.Ed प्रोग्राम, जो कि एनसीटीई ने जनरल b.Ed शुरू किया है 4 साल का, इसमें ग्रेजुएशन और आपकी b.Ed दोनों इंक्लूड रहती है। 12वीं पास बच्चा डायरेक्ट इसमें एडमिशन लेता है, जिसमें उसकी साथ साथ में ग्रेजुएशन भी हो जाती है और साथ साथ में b.Ed भी कंप्लीट हो जाती है। तो इस, इसको बोलते हैं इंटीग्रेटेड b.Ed प्रोग्राम।
तो rci भी अपने b.Ed प्रोग्राम जो कि दो साल का है उसमें चेंजेस करने वाली है। और यहाँ पर लिखा है कि ऐसे कॉलेजेस जिनको यहाँ पर चार साल का b.Ed इंटीग्रेटेड b.Ed चलाना है in line of integrated teacher education programme ITEP of NCTE, जो rci का चार साल का प्रोग्राम है उसका नाम है इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम। उसी की तरीके से rci द्वारा भी ये कोर्स डिजाइन किया जाएगा। May apply fresh, may apply afresh for the next academic session once the online portal is open. तो दोस्तों यहाँ पर rci ने बोला है कि rci द्वारा b.Ed के b.Ed special education का जो कोर्स है उसको चार साल का इंटीग्रेटेड special b.Ed बनाया जाएगा। और अभी जितने भी कॉलेज ऐसे हैं जिनमें चाहे वो ओपन कॉलेज हैं चाहे वो रेगुलर कॉलेज हैं जिनमें दो साल का special education b.Ed course चल रहा है उनको नया अप्रूवल यहाँ पर नहीं दिया जाएगा। यानी कोर्सेज में बदलाव किए जाएंगे, कोर्स का डिज़ाइन चेंज किया जाएगा, उसका करिकुलम चेंज किया जाएगा, उसके बाद फ्रेश अप्रूवल मंगाए जाएंगे। तो ये जो काम है दोस्तों यहाँ पर चौबीस पच्चीस से rci ने बोला है कि फ्रेश अप्रूवल नहीं मिलेंगे। अब बात आती है नया सेशन जो दो हज़ार चौबीस पच्चीस है इसमें एडमिशन होंगे या नहीं होंगे। दोस्तों इसके बारे में भी rci ने कोई जानकारी यहाँ पर नहीं दी है। फ्रेश अप्रूवल मंगाए जाएंगे लेकिन कब मंगाए जाएंगे इसके बारे में जानकारी नहीं दी है। तो जैसे ही इसके बारे में दोस्तों rci द्वारा नया कोड डिजाइन कर लिया जाएगा पूरी जानकारी rci की वेबसाइट पर भी आ जाएगी। तो तब तक के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर इंतज़ार करना पड़ेगा। तो उम्मीद है दोस्तों आपको नोटिस का मतलब अच्छे समझ आ गया होगा कि b.ed special education बंद नहीं हो रहा है, लेकिन उसमें कुछ बदलाव किए जा रहे हैं जैसा कि इस नोटिस में लिखा है। मुझे पूरी उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से लाइक कर दीजिए दोस्तों और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी कैंडिडेट्स जितने भी special education में फील्ड में आना चाहते हैं या फील्ड में काम कर रहे हैं उनको इस नोटिस का सही सही मतलब समझ आ सके। दोस्तों ऑल इंडिया में special education और सभी प्रकार की टीचिंग वैकेंसी से जुड़ी ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ हमारे चैनल की सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने, पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।